ओके, फोर मेंबर्स ने ज्वाइन कर लिया है। I hope कि आप सभी को मेरी आवाज़ आ रही है। अगर आ रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं या टाइप कर सकते हैं। आप अपना ऑडियो वीडियो ऑफ कर सकते हैं ताकि इंटरनेट स्पीड के चलते कोई इशू ना आए। मैं अपना स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ और ये आप देख पा रहे होंगे ट्रेडिंग व्यू का निफ्टी का मैंने चार्ट लगा रखा है, ये आपको विजिबल होना चाहिए। और एनएससी के साइट को मैंने ओपन कर रखा है, I hope ये भी आपको विजिबल हो। तो एक बार कमेंट करके बता दें कि ये भी सारे दोनों जो स्क्रीन है आपके साथ शेयर हो रहे हैं। ओके, तो सिर्फ आपको Zoom Meeting वाला ही पेज दिख रहा है, ट्रेडिंग व्यू और एनएससी का पेज नहीं दिख रहा आपको। अभी ये सारे स्क्रीन दिख रहे हैं आप लोगों को, ट्रेडिंग व्यू और एनएससी इंडिया के। ओके ओके ठीक है, फिर हम लोग शुरू करते हैं आज का सेशन जो है trading psychology के बारे में। सोनू ने पूछा था मुझे, आज रिक्वेस्ट करा था कि एक छोटा सा सेशन ले लेते हैं हम लोग, तो उसी के बारे में एक छोटा सा क्विक सेशन लेंगे हम लोग और देखेंगे कि क्या-क्या जो गलतियां हम लोग करते हैं जिसके चलते हमारी जो ट्रेडिंग होती है सफ़र कर जाती है, कैसे साइकोलॉजिकली हम लोग उसे मेंटेन कर सकते हैं और प्रॉफिटेबल रह सकते हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं, चार्ट लगा लेते हैं, चार्ट पे बात करते हैं। आपका ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है आपके सामने और करेंटली काफ़ी एक रेंज बाउंड मार्केट आपको देखने को मिल रही होगी, डेली अप डाउन चल रहा है। तो एक बड़े टाइम फ्रेम पे लगाइए और इसको फिर हम लोग डिस्कस करते हैं। अभी मैंने जूम का स्क्रीन जो है उसको हाइड कर दिया, दूसरे ये टैब पे हूँ मैं अभी, ट्रेडिंग व्यू पे हूँ। तो अगर कोई भी इशू हो तो आप अनम्यूट करके बोल सकते हैं। ओके, तो trading psychology की बात करते हैं दोस्तों। अगर सबसे पहला जो मिस्टेक मिस्टेक की बात कर लेते हैं, मिस्टेक के चलते ही हमारी ट्रे, trading psychology जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। तो सबसे बड़ा जो सबसे एक ब्लंडर मिस्टेक कह लें, जो भी बिगिनर्स हैं या बिगिनर क्या साल दो साल भी अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तब भी आप उससे पीछा नहीं छुड़ा पाते हैं। और वो होता है कहीं ना कहीं आप जो शुरुआत करते हैं वही गलत होती है। आप शुरुआत करते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग से और वही इंट्राडे ट्रेडिंग के चलते ही सारे आपके जो कैलकुलेशंस होते हैं वो गलत पड़ जाते हैं और उसके चलते आपकी साइकोलॉजी जो है वो ख़राब हो जाती है और कहीं ना कहीं उसके चलते ही लॉसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इंट्राडे ट्रेडिंग मैं शुरू से ही बोलता आ रहा हूँ, बल्कि मैंने भी शुरुआत इंट्राडे ट्रेडिंग से ही करी थी, लेकिन धीरे धीरे मैंने उसे शिफ्ट कर लिया है बल्कि शॉर्ट टर्म काफ़ी छोटे समय के लिए मैं ट्रेड करता हूँ। आवरली टाइम फ्रेम लेकर दो चार दिन के लिए मैं होल्ड कर लेता हूँ, वीकली होल्ड कर लेता हूँ। तो इस तरह से जो ट्रेड होते हैं आपके काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएंगे आप खुद करके जब ये देखेंगे। और बीच बीच में जब आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाएगा तो बीच बीच में वही ट्रेड जो जिस पे आप पोजीशन बना रहे हैं, जिसको आप होल्ड करके लेके चल रहे हैं, वही ट्रेड आपको इंट्राडे में भी काफ़ी अच्छे मूव दे सकते हैं। लेकिन ये धीरे धीरे आएगा समय के साथ, जैसे जैसे आप समय इसके साथ बिताएंगे। और अगर चार पाँच सालों की बात करें तो मेरे लिए थोड़ा सा आसान पड़ता है, आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा अगर आप साल दो साल से मार्केट में हैं। तो इसको प्रैक्टिस करना शुरू करें। सबसे पहले जो है आप स्विंग ट्रेडिंग या पोजिशनल ट्रेडिंग लेके चलें और उसके बाद छोटे अमाउंट से थोड़े थोड़े क्वांटिटी से बीच बीच में आप ट्राई करते रहें। जब भी आपको आपके खुद के स्टॉक में ही कोई अच्छा पोजीशन मिलता है तो आप उसको इंट्राडे में भी ट्राई कर सकते हैं। तो एक तो ये कारण है सबसे पहला कि भैया इंट्राडे ट्रेडिंग जो है उसको थोड़ा सा कम कर दीजिए आप लोग। मैं ये नहीं बोलूँगा कि उसको ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि एक कहीं ना कहीं जो लिमिटेड आपके फंड हैं उसके चलते आपको इंट्राडे करना ही करना है। तो उसको आप थोड़ा सा कम करें और पोजिशनल में लेके चलें सारी चीज़ें। और जैसे जैसे आपका किसी एक स्टॉक पे कमांड बढ़ेगा तो आप उसमें जब भी इंट्राडे को आप अप्लाई करेंगे तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा अच्छा रिटर्न आपको मिलेगा। और फिर अगली जो प्रॉब्लम आती है, ओवर लीवरेज हो जाते हैं हम लोग, या कहीं ना कहीं एफ एन ओ में घुस जाते हैं। ऑप्शंस हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। पाँच दस रुपये के ऑप्शन मिल गए, पाँच हज़ार दस हज़ार में ऑप्शन मिल गए जो कि सेम डे में डबल ट्रिपल हो जाते हैं। तो ये काफ़ी हम लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। लेकिन मैक्सिमम अगर आप ऑप्शन बायर साइड है, और जाहिर सी बात है आप बायर साइड में ही होंगे क्योंकि फ़ंड आपके छोटे हैं, लाख दो लाख रुपए से भी अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो ऑप्शन बाई साइड में ही आप होंगे कहीं ना कहीं। तो ये इसके चलते भी एक trading psychology जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब होती है। जहां आपको सौ दो सौ शेयर लेने चाहिए किसी भी स्टॉक में, आप ऑप्शन में घुस के उसी शेयर के तीन हज़ार दो हज़ार पाँच हज़ार ऐसे क्वांटिटी उठाते हैं। तो उसके चलते भी जो भी आपके कैलकुलेशन है, रिस्क रिवॉर्ड है कि भैया एक रुपये गंवाने हैं चार रुपये कमाने हैं, वो सारी चीज़ें फेल हो जाती हैं। तो एक ये भी बहुत बड़ा इशू होता है। तो एफ एन ओ में भी आप थोड़ा सा अवॉइड करें, कैश को लेके चलें। और जो फंड की प्रॉब्लम है तो उसके चलते जो है आप ये नहीं कह सकते कि फ़ंड मेरे पास कम है तो मैं एफ एन ओ में ही करूँगा या मैं इंट्राडे ही करूँगा। ये चीज़ें जो हैं गलत हैं, इसके चलते आपको लॉसेस रेगुलर होते रहेंगे। तो एफ एन ओ में भी जो है थोड़ा सा अवॉइड करें। और कैश की भी बात कर लेते हैं। अभी करेंटली मैंने एक ट्रेड लिया था, आप लोगों के साथ शेयर भी किया था ग्रुप में भी और अपने यूट्यूब चैनल पे भी, तो उसको थोड़ा सा मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे एल टी टी एस मैंने ट्रेड किया था और इसको जो है एक छोटे टाइम फ्रेम पे ले लेते हैं। लास्ट ट्रेडिंग डे में ही मैंने इस पर ट्रेड किया हुआ है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, क्लियर हो रहा होगा इमेज, और जो लेवल्स भी मैंने डिस्कस करे थे, बार बार पोस्ट किया था मैंने इसका चार्ट ग्रुप में। तो पिछले दिन का हाई और ट्रेडिंग डे का हाई मैंने ब्रेक करने पे कहीं ना कहीं इसमें एंट्री ली थी, जहाँ पे आप कर्सर देख पा रहे होंगे, लाइन देख पा रहे होंगे छब्बीस सौ पैंसठ रुपये के आसपास। और देखिए आप कैसे सिंपली मैंने एक पॉइंटर वहाँ रख दिया है और उस पॉइंट के नीचे जो है ये स्टॉक कभी गया नहीं और मेरा स्टॉप स्टॉप लॉस जो है वो हिट नहीं हुआ और काफ़ी अच्छा एक प्रॉफिट मुझे देखने को मिला था। एक हॉरिजॉन्टल लाइन से मैं आपको एक बना देता हूँ। तो बेसिकली एक रेंज ट्रेडिंग थी ये, मैं बहुत ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। तो रेंज बेस्ड ट्रेडिंग मैं बहुत ज़्यादा प्रेफर करता हूँ और उसमें रेंज ब्रेकआउट होने पे मैंने एंट्री ली थी और छब्बीस सौ चौंसठ के कुछ पैसे के ऊपर एंट्री होनी थी, तो छब्बीस सौ चौंसठ रुपये अड़तालीस पैसे या अड़तीस पैसे ऐसे कुछ मेरा एंट्री पॉइंट था। ढाई सौ शेयर मैंने लिए थे और बात कर लेते हैं, ढाई सौ शेयर मैंने ले लिया, ओके, मैंने कैश में लिया था और ये इंट्राडे बेसिस का स्टॉक था। वैसे तो अगर ढाई सौ शेयर मैं छब्बीस सौ चौंसठ के हिसाब से लूँ तो छः लाख छाछठ हज़ार रुपये के आसपास का एक इसमें फ़ंड मेरा लगना चाहिए था, लेकिन वो डिलीवरी बेस पे मैं लेता तब, तो मैंने इसमें लीवरेज लिया। ओके, मैं जैसा कि मना कर रहा था कि ओवर ओवर लीवरेज या बहुत ज़्यादा लीवरेज या एफ एन ओ में आप ना घुसें, तो लीवरेज लिया मैंने, वो भी पाँच गुना मैंने लीवरेज लिया। छब्बीस सौ चौंसठ के हिसाब से छः छः लाख छाछठ हज़ार रुपये इसमें लगने थे और ढाई सौ शेयर लिया मैंने और एक लाख तैंतीस हज़ार रुपये के आसपास मेरा जो है इसमें फंड इन्वॉल्व हुआ, क्योंकि इंट्राडे मैंने चुना। तो एक लाख तैंतीस हज़ार के हिसाब से पाँच गुना मैंने इसमें लीवरेज ले लिया और स्टॉक को बाई किया। और मेरे बाई करने के बाद ही अगले दो तीन कैंडल में ही ये मेरे स्टॉक रेट पे, एंट्री रेट पे आके ये रुक गया और बहुत देर तक समझिए, ये देख लीजिए लगभग दो ढाई घंटे का एक काफ़ी बड़ा एक कंसोलिडेशन चलता रहा। और समझिए मेरे एंट्री से जस्ट दो रुपये है नीचे मेरा स्टॉप लॉस था, क्योंकि मैंने ट्रेल कर लिया था एंट्री के बाद ही। पहले तो मेरा स्टॉप लॉस नीचे था छब्बीस सौ पचास रुपये के आसपास, फिर उसको छब्बीस सौ साठ कर लिया, छब्बीस सौ चौंसठ कर लिया, ऐसे करके आ, मैं समय के साथ साथ उसको ट्रेल करता गया, क्योंकि जैसे जैसे टाइम वेस्ट होता है मार्केट नीचे खींचती जाती है। अब जैसे मैं इसका साथ ही साथ आपको बता दूं कि इंडेक्स भी देख रहा था, निफ्टी आईटी का ये स्टॉक है तो इंडेक्स भी देख रहा था और वो लगातार जो है नीचे की तरफ घूमता जा रहा था। तो इसके चलते मैं अपना जो है स्टॉप लॉस काफ़ी टाइट लेकर चल रहा था कि अगर हिट होता है तो मेरे पास जाने के लिए पाँच सौ रुपये सात सौ रुपये ऐसे ही लॉस मेरा चल जाएगा, जो कि आराम से मैं रिकवर कर सकता हूँ आने वाले एक दो ट्रेड में। तो इस तरह का एक माइंडसेट लेके चल रहा था। रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा मुझे दिख रहा था कि अगर ये जो है अगर अपना हाई तोड़ता है तो काफ़ी अच्छा एक मूवमेंट दे जाएगा मुझे, और हुआ भी ऐसा ही, जब ये मूवमेंट आया तो फिर लगभग एक घंटे में ही काफ़ी अच्छा एक मूवमेंट आया, वॉल्यूम देखने को मिला। मैं आपको वॉल्यूम भी लगा देता हूँ आपके सामने, और वॉल्यूम से थोड़ा सा कंफर्मेशन मिलता है मुझे। आप देखिए यहाँ पे जो है इस, इस कैंडल में यहाँ पे वॉल्यूम आता हुआ दिखा और उसके चलते थोड़ा सा और ज़्यादा कंफर्मेशन हो गया। अब जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एक क्लीन चार्ट है। अब धीरे धीरे मैं इसको कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ। वॉल्यूम आपको बताया ऐड किया मैंने, एक ये कंफर्मेशन दे गया। अब एक इंडिकेटर और लगाते हैं, वी वैप मैं यूज करता हूँ, वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस को यूज करता हूँ, तो वो भी एक इंडिकेशन देता है कि हाँ वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग हो रही है, काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो इस तरह का एक सारी चीज़ें धीरे धीरे बनती जाती हैं, जैसे जैसे आप समय बिताएंगे मार्केट में वैसे वैसे सारी चीज़ें आपके साथ भी होने लगेंगी, आपको ऑलरेडी पता होने लग जाएगा कि हाँ कैसे अब आगे क्या होने वाला है। कैंडल टू कैंडल आपको ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी, वॉच करना पड़ेगा। वी वैप के जैसे ही ऊपर निकला तो मैं थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हो गया। मैंने हालांकि अपना स्टॉप लॉस अपने एंट्री प्राइस के आसपास ही रखा था, बल्कि अपने एंट्री प्राइस पे ही मूव कर दिया था मैंने। तो ऐसे चल रहा था, समझ लीजिए रिस्क मतलब मेरा ज़ीरो हो गया था, मेरे पास गंवाने के लिए कुछ नहीं था और आने के लिए काफ़ी अच्छा था। और हुआ भी ऐसा ही, जब ये वी वैप के ऊपर निकला वॉल्यूम में एक्सपेंशन देखने को मिला और थोड़ा सा निफ्टी आईटी से भी सपोर्ट मिल गया, तो काफ़ी अच्छा जो है एक यहाँ से मूवमेंट आती हुई दिखी। हाई ब्रेक हो गया और हाई ब्रेक होने के बाद ही जैसे ही मेरा मतलब सौ रुपये के आसपास का टारगेट था, हालांकि मैंने एक पिछला जो है रजिस्टेंस लेवल देखा था, पिछला प्राइस रिजेक्शन देखा था, उसके चलते थोड़ा सा एक मूवमेंट मैंने पहले ही थोड़ा सा बुक कर लिया था। हाफ क्वांटिटी 125 क्वांटिटी को मैंने इस हाई पे सत्ताईस सौ अड़तालीस रुपये पे लगा दिया था। सत्ताईस सौ अड़तालीस रुपये पे 125 क्वांटिटी मेरी बुक हो गई थी और बाकी के 125 क्वांटिटी को मैंने ठीक सौ रुपये के ऊपर बुक करने का सोचा हुआ था, सत्ताईस सौ चौंसठ रुपये, सत्ताईस सौ पैंसठ रुपये, और वहाँ पे मैंने अपना ऑर्डर प्लेस किया हुआ था, जो कि हिट भी हुआ। और हिट होते होते के साथ ही जो है आप देख पा रहे हो कितना अच्छा जो है एक रिजेक्शन देखने को मिला, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला और फिर जो है स्टॉक उस लेवल पे नहीं जा पाया और क्लोजिंग कहीं ना कहीं सत्ताईस सौ अट्ठाईस रुपये के आसपास हुई। तो काफ़ी अच्छा एक टाइमली एंट्री और एग्जिट बोल सकते हैं आप इस स्टॉक को। और रिस्क मेरा लगभग ज़ीरो हो गया था। अगर मेरा स्टॉप लॉस भी हिट होता तो हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होने वाला था, लेकिन मेरा रिटर्न जो आया वो तेईस हज़ार रुपये का था। तो इस तरह से कुछ हम लोग अपने ट्रेड को प्लान करते हैं और एग्जीक्यूट करते हैं। और trading psychology के लिए मतलब गलतियां आप कम कर दें, जितनी कम गलतियां करेंगे, और कहीं ना कहीं हम सभी को ये गलतियां मालूम होती हैं, बशर्ते हमारे पास कैपिटल छोटा होता है, जिसके चलते हमें ये रहता है भैया रिस्क हम नहीं लेंगे तो प्रॉफिट हमें कम मिलेगा, और इसके चलते हम रिस्क लेते हैं और उसके चलते गलतियां बहुत सारी हम करते हैं, बहुत सारे रूल्स होते हैं उसको हम अवॉइड करते हैं।
यानी कि हमें फॉलो करना चाहिए, हम उसे फॉलो नहीं करते हैं। हमें पता सब कुछ होता है कि स्टॉप लॉस लगाना है, हमें ज़्यादा लीवरेज नहीं लेना है, हमें एफ एन ओ नहीं करना है, हमें इंट्राडे कम करना है, लेकिन फिर भी हम उन सारी चीज़ों को करते हैं क्योंकि हमें रिस्क लेना पड़ता है, कैपिटल छोटा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कैपिटल छोटा है तो आप उससे भी हाथ गंवा बैठें, उससे भी हाथ धो बैठें। तो इसलिए बेटर है कि आप अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट करें और समय के साथ धीरे धीरे आप लर्निंग करते रहें। कैपिटल कहीं से आता है तो उसे ऐड करते रहें और इन सारी चीज़ों को फॉलो करते रहें, तो आप मार्केट में लंबे समय तक बने रहेंगे। ओके, तो रिस्क रिवार्ड की बात करते हैं। एक बार मैं आ जाता हूँ, आपका देखता हूँ। ओके, एक बार मैसेज करें आप लोग, मुझे बताएं रिस्क रिवार्ड रेशियो क्या रहा मेरा। अगर हज़ार रुपये जाता और आने के लिए लगभग बीस हज़ार प्लस था तो क्या रिस्क रिवार्ड था मेरा इस ट्रेड के लिए। और ये बिगनिंग से ही था, ऐसा भी नहीं था कि मतलब बहुत ज़्यादा, अगर ये होता कि अचानक से जाके लगता स्टॉप लॉस कटता तो उसके चांसेस काफ़ी कम थे। अगर स्टॉप लॉस कटता भी अचानक से जाके तो ढाई तीन हज़ार रुपये मेरा मैक्स टू मैक्स जाने वाला था और आने के लिए काफ़ी अच्छा रिटर्न था। ट्रेलिंग, ओके, सोनू कह रहे हैं वन इस टू ट्वेंटी का, तो जैसे मैंने अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कर लिया, जब मैं अपने कॉस्ट पे स्टॉप लॉस को लेकर आ गया था, तब से जो मेरा stop loss sorry risk reward था वन इस टू ट्वेंटी का हो गया, तो काफ़ी अच्छा ट्रेड मान सकते हैं। जनरली इंट्राडे में इतने बड़े टारगेट्स के लिए हम लोग नहीं आ, कोशिश करते हैं, one is to two, one is to four का ही हम लोग टारगेट लेके चलते हैं, और वन इस टू ट्वेंटी का आपको कभी कभी ही मिलेगा, आप डेली ऐसा मतलब छक्का नहीं मार सकते हर बॉल पे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी। अब जैसा मतलब ये है, आप माइंड कंट्रोल की बात कर रहे थे, सोनू हमसे पूछ रहे थे कि कैसे मतलब माइंड पे कंट्रोल करें, इमोशंस पे कंट्रोल करें, तो ये आप सारी चीज़ें आपको पता है और प्रैक्टिस करते करते आपकी आदत में आ जाएंगी। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जितना ज़्यादा समय आप बिताएंगे मार्केट में, और उसके लिए आपको करना क्या है, आपको कैपिटल बचाना होगा। कैपिटल जितना लंबा आप बचा ले जाएं उतना लंबा आप मार्केट में टिके रहेंगे, नहीं तो जो है कि कैपिटल ख़त्म तो फिर बिजनेस ख़त्म। तो सबसे पहला जो आप काम ये करें, आप एक बड़ा सा बल्कि प्रिंट करा के रख लें, जहाँ भी आप ट्रेडिंग करते हैं वहाँ लगा लें कि कैपिटल प्रोटेक्शन ही आपका पहला टास्क है मार्केट में, और इंट्राडे ट्रेडिंग में तो खास करके। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आप सेपरेट अकाउंट ही कर लें, छोटा एक कैपिटल डाल के, जब तक कि आपके सारे ट्रेड्स जो हैं आपके हिसाब से ना चलने लग जाएं तब तक आप छोटे-छोटे कैपिटल पे ही प्रैक्टिस करते रहें। और बाकी सारे पैसे जो हैं, अगर बड़ा कैपिटल है, लाख दो लाख रुपए का कैपिटल भी काफ़ी बड़ा होता है, तो आप उसको स्विंग ट्रेडिंग में लेके जाएं, आपके लॉसेस काफ़ी कम रहेंगे और जो साइकोलॉजी आपकी डिस्टर्ब होती है वो नहीं डिस्टर्ब होगी। तो काफ़ी अच्छा है कि आप मैनेज कर पाएंगे, बैलेंस कर पाएंगे दोनों चीज़ों को साथ साथ ही साथ अपने पैसों को भी बचा पाएंगे और इंट्राडे ट्रेडिंग में भी धीरे धीरे जो है आप पकड़ बना पाएंगे। तो ये एक मेरी तरह से आपको सलाह है, आप कैपिटल प्रोटेक्शन के लिए जो भी कर सकते हैं उसे ज़रूर करें। जैसा कि मैंने अभी हाल ही फ़िलहाल में किया है, कुछ दिनों के लिए मैं रेस्ट पे गया हुआ था, तो मैंने एफ एन ओ ट्रेडिंग में काफ़ी मतलब बहुत एक्टिव हो गया था और मुझे पता था कहीं ना कहीं जो है इसमें जैसे बड़े बड़े प्रॉफिट्स हो रहे हैं फिफ्टी थाउजेंड सेवेंटी थाउजेंड, वैसे ही लॉसेस भी हो सकते हैं, मुझे पता था। और इसके चलते जो है मैंने आ, सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये उस एफ एन ओ अकाउंट में जो कि ज़ीरोधा में है उसमें मैंने रखा हुआ है, और बाकी के पूरे मतलब बड़ा जो कैपिटल था उसको अपने अप स्टॉक्स अकाउंट में मूव कर दिया है, जहाँ पे कि मैं मेनली डिलीवरी बेस पे ही ट्रेडिंग कर रहा हूँ। इंट्राडे ट्रेडिंग भी मैं उन्हीं स्टॉक्स में लूँगा जहाँ पे इस तरह के मतलब पैटर्न्स, इस तरह के प्रोबेबिलिटी, हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेडिंग्स मुझे देखने को मिलेंगी कि हाँ भैया गंवाने के लिए दो तीन हज़ार ही हैं और मिलेंगे तो पच्चीस तीस हज़ार भी मिल सकते हैं। तो इस तरह के ट्रेड्स के लिए मैंने जो है थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना होगा, डेली ऐसे ट्रेड नहीं मिलेंगे। आप मान के चलिए कि मुझे कोई ऐसे ट्रेड नहीं मिलेंगे, महीने में दो चार ट्रेड मिल सकते हैं। तो उन दो चार ट्रेड्स के लिए आपको प्रिपेयर करना होगा, खुद को अपने पैसों को बचा के रखना होगा। और स्टॉप लॉस की बात करें तो बहुत सारे लोग स्टॉप लॉस ही मैनेज नहीं करते हैं, स्टॉप लॉस अपने सिस्टम में नहीं डालते हैं कि स्टॉप लॉस हिट करके चला गया तो क्या। आ, मेरा बहुत सारा ट्रेड होता है जिसमें कि मेरा स्टॉप लॉस हिट होता है, लेकिन स्टॉप अगर स्टॉक जो है दोबारा उस डायरेक्शन में जा रहा है, दोबारा से स्ट्रॉन्ग होता हुआ दिख रहा है, तो मैं दोबारा भी एंट्री लेता हूँ, बल्कि तीन चार बार भी ऐसे करके मैं एंट्री लेता हूँ। और एक बार भी अगर वो चल गया तो आपके पिछले दो तीन ट्रेड को आसानी से वो कवर कर लेता है और आप एट द एंड प्रॉफिट में ही बुक करेंगे। आ, पिछले वीक मेरे साथ पवन आ, कुमार एक मेंबर हैं, पार्टिसिपेंट हैं, वो मेरे साथ मेरे घर पे आए हुए थे, मेरे फ्रेंड हैं, तो मेरे साथ ही ट्रेडिंग कर रहे थे और इनके साथ मैं ट्रेडिंग करते हुए इनका ध्यान थोड़ा सा भटका और ये मेरे भाई से कुछ डिस्कशन करने लग गए। उस दौरान मेरा एक ट्रेड चल रहा था जिसमें मुझे दो बारी एंट्री करने पर लॉस हो गया था, लगभग चार हज़ार रुपये का लॉस हो गया था। और तीसरी बार मैंने ट्रेड लिया था तो वो चार हज़ार का लॉस भी कवर हुआ और मैं ढाई तीन हज़ार रुपये प्रॉफिट पे चला गया था विद इन मिनट्स। और फिर उसके बाद मैंने इन लोगों को दिखाया कि ये देखो मेरा ट्रेड, तो इन इन लोगों को लगा कि बस अभी एक ही ट्रेड लिया होगा इन्होंने और प्रॉफिट हो गया, लेकिन ऐसा नहीं था, वो तीसरा ट्रेड था और जो कि <laughs> आज इनको पता चल रहा होगा।
<laughs> तो इस तरह से होता है। आपको मतलब लॉसेस के लिए तो आपको प्रिपेयर रहना होगा। प्रॉफिट अगर जब आता है तब आपको आराम से बैठ जाना है। जैसा कि मैंने वो किया था एल टी टी एस के ट्रेड में मुझे लॉस देखने को मिला ही नहीं, ये मेरे एंट्री प्राइस से नीचे गया ही नहीं और इसीलिए मैं आराम से बैठा रहा कि भैया जाएगा तो जाएगा, हज़ार दो हज़ार रुपये जाएगा, लेकिन मिलेगा तो काफ़ी अच्छा मिलेगा, और मिला भी। तो काफ़ी अच्छा एक ट्रेड इसको मान सकते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें इससे लर्निंग हैं, आप धीरे धीरे निकालेंगे। तो एक और ओके एसएल की बात कर रहे थे हम लोग। एसएल जो है हम लोग मैनेज नहीं कर पाते हैं, उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। जैसे कि आपने बहुत ज़्यादा लीवरेज ले लिया है, ओके, या तो एफएनओ में है, अगर वहाँ आप एसएल अपना लगाते हैं तो आपके ओरिजिनल कैपिटल से आपका एसएल बहुत ज़्यादा जाएगा। जैसा कि मैंने बोला, अगर आप पाँच गुना आपने दस गुना आपने लीवरेज लिया हुआ है तो एसएल आप लगाएंगे तो आपके कैपिटल से दस गुना ही जाएगा। ओरिजिनल जो आप एक परसेंट का स्टॉप लॉस लगाना चाहते थे, लेकिन दस गुना आपने लीवरेज लिया हुआ है और एसएल लगाया तो वो दस गुना आपके एक परसेंट के बजाय दस परसेंट आपके कैपिटल से उड़ जाएगा। तो ये भी एक कारण है, यहाँ से भी आपकी साइकोलॉजी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो सकती है। तो इसलिए पहले ही मैंने डिस्कस कर लिया, भैया लीवरेज जितना कम ले सको आप उतना अच्छा है, खास करके बिगिनिंग फेज में। और इंट्राडे में तो आपको बिना लीवरेज करेंगे ही नहीं, लेकिन फिर भी जितना कम आप लें उतना अच्छा है। और F N O F N O में पॉसिबल नहीं है, वहाँ पे आप कितना भी कम लेंगे, कितना भी कम स्टॉप लॉस लगाएंगे तो आपके पैसे आपके कैपिटल के हिसाब से बहुत ज़्यादा उड़ने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने भी एफ एन ओ को थोड़ा सा बाय बाय कह दिया शॉर्ट टर्म के लिए। कुछ फंड होंगे फिर से धीरे धीरे मैं ऐड करता जाऊंगा अपने ज़ीरोधा अकाउंट में, लेकिन फ़िलहाल के पूरी तरीके से बंद करा हुआ है मैंने। जो मुझे सूट करता है मैं उस पर ही अपना टाइम ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करता हूँ, और आप भी वही करें। अगर आपको एफ एन ओ सूट करता है, निफ्टी बैंक निफ्टी में अगर आप अच्छा कर रहे हैं तो आप वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा समय दें, लेकिन सेफ़ अगर आप जाना चाहते हैं तो डिलीवरी में उठाएं, आप कैश में जो है डिलीवरी में स्टॉक्स को उठा के लेके चलें। और कोई भी बिगिनर अगर आ रहा दो चार महीने से अगर कुछ बेसिक्स भी जानते हैं तो आप डिलीवरी में लेके चलें और धीरे धीरे सारी पिक्चर जो है आपके सामने क्लियर हो जाएगी। समय के साथ बहुत सारे आपको यूट्यूबर, बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स जो हैं आपको कहीं ना कहीं से सिखा रहे हैं, तो आप, और मुझे पता है आप कहीं ना कहीं से सीख रहे हैं, तो धीरे धीरे जो है समय के साथ आप अपने आप को इम्प्रूव कर पाएंगे। और तब जो है आप धीरे धीरे अपने लीवरेज लें और सारी चीज़ें करें तो आपको समझ में आएगा कि हाँ आप सही समय है। तो ओके, डिलीवरी ट्रेड सेफ है, बिल्कुल मैं भी यही कहना चाह रहा था कि डिलीवरी ट्रेड में ही लेके मैं चल रहा था। अभी आपने कुछ मेरे वीडियोज़ देखे भी होंगे, शॉर्ट्स मैंने बनाए थे, तो उसमें मैंने डिलीवरी में उठाया, लेकिन प्रॉफिट मेरा सेम डे में हो गया तो मैंने उसे एग्जिट कर दिया। तो वो भी इंट्राडे ही ट्रेड था, लेकिन सेफ़ लेके मैं चल रहा था कि अगर मान लो हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये ऐसे लॉस में अगर जा रहा है तो मैं उसे होल्ड भी कर लेता और नेक्स्ट डे में उसे फिर मैं जब भी मतलब आता प्रॉफिट में तो मैं निकल जाता। तो एक मोमेंटम ट्रेड पकड़ने की कोशिश करता हूँ, आज नहीं आया तो कल आ जाएगा और तब मैं निकल जाऊँगा। तो इस तरह से जो है थोड़ा सा आप सोचना शुरू कर दें तो उस trading psychology जो है आपकी इम्प्रूव होने लग जाएगी धीरे धीरे। ओके, तो मैं इतना ही अभी बेसिक्स हैं, बहुत सारे लोग नए भी हैं इसमें, तो इतना ही मैं अभी डिस्कस करना चाह रहा था आपके साथ। अब इसके इस सेशन से रिलेटेड कोई भी आपका सवाल अगर मन में आ रहा है तो बिल्कुल जो है आप अपना माइक अनम्यूट करके पूछ सकते हैं या कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। हेलो सोनू जी, कोई क्वेश्चन? हाँ जी बोलिए। Okay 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 type करिए। जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, आपको कोई भी अगर क्वेश्चन है, डाउट है तो आप टाइप करें या अनम्यूट करके आप बोल सकते हैं, मैं सुन रहा हूँ आपकी बात। देखिए एसएल की बात करते हैं, जैसे मेरा जो एंट्री था, अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस ये सारी चीज़ें अगर आपको पता हो तो अगर ये स्टॉक हम लोग देखें तो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, ये पांचवी बार में यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ। तो कहीं ना कहीं मुझे एक बात ये पता है कि अगर बार बार ये रेजिस्टेंस बन रहा था एरिया, तो अगर ये जब ऊपर स्टॉक जाएगा तो ये एरिया ही फिर जो है सपोर्ट की तरह काम करने लग जाएगा। तो इसीलिए मेरा जो स्टॉप लॉस था ओके, तो मैं कह रहा था जैसे मुझे पता था ये लेवल का कि जैसे ये बार बार ये स्टॉक यहाँ पे रजिस्ट कर रहा है तो एक रेजिस्टेंस जोन ये बना हुआ है और कभी भी एंट्री अगर मैं इसके ऊपर लूँगा तो मेरा स्टॉप लॉस इस रेजिस्टेंस जोन के नीचे ही हो जाएगा, क्योंकि ये एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तक के रूप में काम करेगा। जब भी कभी यह ब्रेकआउट होता है तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में ये काम करेगा और हुआ भी वैसा ही, आप देख पा रहे होंगे एक बार भी जो है ये स्टॉक इस लाइन के नीचे आता हुआ नहीं दिखा और मेरा एसएल जो है हिट नहीं हुआ। पूरे टाइम मुझे लग रहा था जब ये लगभग दो घंटे यहाँ पे ये अपना टाइम वेस्ट कर रहा था तो मुझे लग रहा था कि मेरा स्टॉप लॉस हिट करके कहीं ना ये ऊपर भाग जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और मेरा एसएल बचा रहा और काफ़ी अच्छा मूव यहाँ से देखने को मिल गया। तो जब भी कभी आप आ, कोई भी स्टॉप लॉस लगाते हैं तो या तो आप रिस्क रिवॉर्ड लेके चलें कि ठीक है स्टॉप लॉस मैं वहाँ लगाऊंगा जहाँ पे मेरा एक रुपये जाएगा और आने के लिए चार रुपये तीन रुपये ऐसे होगा। तो एक तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से आप लगा सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस के हिसाब से लगा सकते हैं, जैसा कि ये प्राइस के हिसाब से आपने देखा। एक इंडिकेटर मैं यूज करता हूँ pivot points, okay, pivot points standard use करता हूँ। तो आप इसके आधार पे भी अगर आप देखें तो काफ़ी अच्छा एक वर्क इसमें देख सकते हैं काफ़ी अच्छा मूवमेंट इसके आधार पे भी हो सकता है। तो एक मूवमेंट अगर आप देख रहे हैं आर वन को ये क्रॉस करके ऊपर जा रहा है तो आर वन के नीचे अगर आप स्टॉप लॉस लेके चलते हैं तो यहाँ से देखिए आप आ, आपका स्टॉप लॉस यहाँ हिट नहीं होता और काफ़ी अच्छा आर थ्री आर फोर तक का आपको टारगेट, बल्कि आर फाइव का भी टारगेट मिला। और ओके, मैंने आर फाइव के आसपास ही बुक किया था। तो इस तरह से जो है आप अपने स्टॉप लॉस और टारगेट्स को डिसाइड कर सकते हैं। अगर कोई बड़ा स्टॉक है तो ये जो है आपका पिवोट से लेके R three R four R five तक भी मूवमेंट कर सकता है किसी स्पेसिफिक डे पे, किसी अच्छे दिन पे। तो ये दो तीन तरीके हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस को आइडेंटिफाई करके वहाँ पे आप स्टॉप लॉस लगाएं, या पिवोट पॉइंट्स के हिसाब से अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो उसके हिसाब से लगाएं, या अगर आप वी वैप के हिसाब से भी चाहें तो यहाँ से भी अगर एक मूवमेंट होता है इसके ऊपर गया, अगर आपने इधर कहीं बुक कर लिया तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर अगर आपने इसके नीचे कहीं स्टॉप लॉस लगाया होता तो यहाँ स्टॉप लॉस हिट होता आपका, फिर एंट्री मिलती, फिर इसके नीचे आपने कहीं स्टॉप लॉस लगाया होता तब हो सकता है आपका स्टॉप लॉस बच जाता और यहाँ पे आपको अच्छा एक मूवमेंट देखने को मिल जाता। तो इस तरह से स्टॉप लॉस हम लोग जो है डिफाइन करेंगे और वो person to person, trade to trade अलग अलग हो सकता है। एक तरीका मैंने आपके सामने इस तरह से रखा है कि हम लोग ऐसे भी स्टॉप लॉस को मैनेज कर सकते हैं। तो लॉस आपका जो है मिनिमम होगा और प्रॉफिट्स आने के लिए काफ़ी बड़ा एरिया हो, तो इस तरह से आप डिफाइन करें अपने एस एल्स को। ओके सोनू, आपका क्या क्वेश्चन था? पवन, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा स्टॉप लॉस के बारे में। पल्लवी जी, निखिल जी, आपको कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। ओके, पल्लवी जी को कोई डाउट नहीं है, ग्रेट। मैंने अपनी बात को जो है क्लियरली रख लिया, अच्छी बात है मेरे लिए। ओके कमलेश जी, कोई बात नहीं। निखिल, आपको भी कोई डाउट नहीं है? ओके, ग्रेट ग्रेट, ठीक है। आप चार लोगों का काफ़ी अच्छा सेशन रहा, मेरे लिए भी एक रिवीजन हो गया, मैंने भी अपने ट्रेड को और कुछ चीज़ों को रिवाइज कर लिया इसी बहाने से। सेल का भी एक काफ़ी अच्छा ट्रेड था, जैसा आप देख पा रहे हो मैंने आपके सामने अभी लगाया है। निफ्टी मेटल का एक काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, निफ्टी मेटल में काफ़ी अच्छा एक मूवमेंट था। और सेल भी मैंने सिर्फ एक दिन के लिए डिलीवरी बेस पे ही ट्रेड लिया था, लगभग एक लाख छः हज़ार रुपये का उसमें इन्वेस्टमेंट था। प्रॉफिट लगभग ग्यारह हज़ार के करीब मैंने बुक किया है उसमें। ग्रेट ग्रेट निखिल, चलिए अच्छी बात है, मैंने अपनी बात जो है आप तक पहुंचा दी और आप सभी इस पे प्रैक्टिस करते रहें। जो भी मैंने बातें बताई हैं, जो भी सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस करी हैं, और कभी भी कोई भी डाउट हो तो आप कभी भी मैसेज कर सकते हैं। ग्रुप जो है आपके लिए हमेशा ओपन है।
और मैं चाहूँगा कि आप सभी भी एक दिन अच्छे से जो है इंट्राडे ट्रेडर या स्विंग ट्रेडर बन के हमारे ग्रुप से आगे निकलें। डेली कोशिश रहती है, कहीं ना कहीं से मेरी डेली कोशिश रहती है कि अच्छी अच्छी आपको इन्फॉर्मेशन नॉलेज आपकी मैं बढ़ाता रहूँ। और Trade Logically यूट्यूब चैनल भी आप लोग सब्सक्राइब करें। ये वीडियो मैं वहाँ लेकर जाऊँगा तो आप थोड़ा सा इसे प्रमोट करें, मेरा यूट्यूब चैनल भी थोड़ा सा आगे निकले और भी लोगों तक मैं पहुँच पाऊँ। उम्मीद है ज़्यादा से ज़्यादा तक लो, लोगों को पहुँच के मैं थोड़ा सा लोगों को अवेयर करूँ। ओके फ्रेंड्स, तो काफ़ी अच्छा एक सेशन रहा आप सभी के साथ। फिर कभी आ, मौका मिला तो मैं फिर से जो है आपको इसी तरह से इनवाइट करूँगा और आप सभी ज्वाइन करेंगे। कभी भी कोई भी डाउट हो तो आप ग्रुप में तो मैं अक्सर आपके लिए जो है अवेलेबल रहता हूँ। Great great, thank you, thank you sir. Okay, फिर मिलते हैं फिर जल्दी ही, तब तक के लिए गुड बाय।